जब भी हमारा कुछ मीठा खाने का मन होता है तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि यार खीर बना ली जाए। तो अभी आम का भी सीज़न है तो क्यों ना आज हम मैंगो खीर ट्राई करें। क्या आपने कभी मैंगो खीर ट्राई की है? नहीं की? तो चलिए कोई बात नहीं, आज हम बनाते हैं मैंगो खीर की रेसिपी। तो सबसे पहले हम फुल क्रीम दूध को एक कढ़ाई में उबलने के लिए रख देंगे। मेरे पास उबला हुआ दूध रखा हुआ था तो मैंने मलाई सही थी वो कढ़ाई में डाल दिया है। आप ये खीर लेफ्ट ओवर राइस से भी बना सकते हैं। तो मेरे पास रात के एक कटोरी राइस रखे हुए थे तो मैं आज इसी से खीर बना रही हूँ। तो आप इसको कच्चे चावल से भी बना सकते हैं। अब जब तक ये चावल दूध के साथ पकते हैं तब तक मैं आम की प्यूरी बना लेती हूँ। तो आम को छीलकर उन्हें पीसेज में कट करके एक मिक्सी के जार में डालकर हम प्यूरी बना लेंगे। और एक या दो आम को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे, जिनका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। ये आम की खीर खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। और अगर रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये कटे हुए आम को अभी हम साइड रख देते हैं। और देखिए अब ये हमारा दूध भी अच्छे से पकने लगा है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ केसर के धागे और इलायची पाउडर। और अब हम इसमें थोड़ी सी चीनी डाल देंगे। चीनी मैंने कम ही डाली है, आप चाहें तो थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमें इसमें आम को भी ऐड करना है तो आम की भी कुछ अपनी मिठास होती है, तो इसलिए चीनी मैंने कम ही यूज़ की है। और धीरे-धीरे हमारा ये दूध भी जो है गाढ़ा होने लगा है, तो इसको इस स्टेज पे आके हमें चलाते रहना है, इसको छोड़ना नहीं है, जिससे कि ये नीचे लग ना जाए, क्योंकि कभी-कभी खीर को अगर छोड़ देते हैं तो जल जाती है, तो इसलिए हमें खीर को चलाते रहना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स, बादाम, पिस्ता, किशमिश मैंने ये डाला है, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। अब देखिए दूध की क्वांटिटी भी काफ़ी कम हो गई है और खीर हमारी पककर थिक भी हो गई है। और इस स्टेज पर आकर हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और खीर को ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक बार खीर नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाए तो इसको हम फ्रिज में ठंडा करने के लिए रख देंगे। खीर को मैंने दो से तीन घंटे फ्रिज में रख दिया था तो ये काफ़ी ठंडी हो चुकी है। और जो मैंने आम की प्यूरी और आम के पीसेस बनाए थे उनको भी मैंने फ्रिज में रख दिया था। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे मैंगो प्यूरी और इसे खीर में अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद देखिए खीर में कितना सुंदर कलर आ चुका है और ये दिखने में बहुत ही प्यारी लग रही है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनी है। और अब हम ऐड करेंगे इसमें कुछ मैंगो के पीसेज जो हमने कट करके रखे हुए थे। और अब ये हमारी मैंगो खीर बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो अब हम ठंडी ठंडी खीर सर्व करेंगे और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। साथ ही हम गार्निश करेंगे मैंगो के पीसेस से और ड्राई फ्रूट्स से। तो अगर आपको भी ये मैंगो की खीर की रेसिपी अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप इसी तरह की रेसिपीज़ और देखना चाहते हैं तो मेरे पेज को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.